हाँ जी, स्वागत है एक और एपिसोड, एक और वीडियो में chai aur Code के। इस वीडियो को हम कंटिन्यू करेंगे हमारी javascript सीरीज़ के अंदर। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से हम एक सिंपली नोड जेएस को इंस्टॉल करके, एक वीएस Code को इंस्टॉल करके हम अपना कोड एनवायरनमेंट बना सकते हैं और जितना भी चाहे कोड लिख सकते हैं। बट कई बार क्या होता है कि आप कहीं और गए हुए हैं या फिर आपके पास उतना सेम कंप्यूटर का एक्सेस नहीं है या आपका कंप्यूटर लो कॉन्फ़िगरेशन में है, तो इस तरह से हमारे पास आजकल मार्केट में बहुत सारे ऑनलाइन कोड एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट हैं। अब ये सिर्फ सारे एनवायरनमेंट ऐसे नहीं कि आपने सिर्फ कोड लिखा और वहाँ से चले गए। कुछ एनवायरनमेंट इस तरह के भी हैं जो कि आपको पोर्टफोलियो बनाने में भी हेल्प करते हैं। और इसी की तरह हमारे पास आज है, हम बात करेंगे थोड़ा सा GitHub के बारे में। अगर आपको अभी तक भी गिट और GitHub के बारे में पता नहीं है तो कोई बात नहीं, सभी लोगों को थोड़ी ना पता होता है, कुछ लोग आके सीखते हैं। तो यहाँ पे गिट एक पोर्टफोलियो वेबसाइट भी नहीं है सिंपली, इसके और भी बहुत सारे काम हैं। डिटेल में हम किसी और वीडियो के अंदर जाएंगे कि किस तरह से गिट को यूज़ करते हैं, कमांड लाइन के थ्रू, क्या उसका पर्पज़ है, कैसे बहुत सारे जब सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स आते हैं तो उनके काम करने के लिए गिट क्यों इंपॉर्टेंट है, वर्जनिंग सिस्टम क्या होता है, वर्जन वन वर्जन टू जब सॉफ्टवेयर का आता है, कैसे गिट हमें हेल्प करता है, कैसे पूरे सॉफ्टवेयर की पूरी जो ट्रैक रिकॉर्ड है, प्रोग्रेस है, वो ट्रैक करने में काम आता है, ये सब हम बाद में डिस्कस करेंगे। आज सिंपली हम देखेंगे कि फटाफट हमारा कोड एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट हम नोड जेएस और javascript को लेके कैसे बना सकते हैं। बहुत ईजी है, कोई डिफिकल्ट काम नहीं है। सबसे पहले जाइए GitHub पे और एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। मुझे उम्मीद है बहुत सारे लोगों का ऑलरेडी अकाउंट होगा, अगर नहीं है तो बना लीजिए, बिल्कुल फ्री है। गिट जो पेड वर्जन है वो ज़्यादातर कंपनी ही यूज़ करती है, जो इंडिविजुअल सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं वो तो आज भी गिट का फ्री ही वर्जन यूज़ कर रहे हैं, GitHub का भी। तो सिंपली यहाँ पे जाने के बाद आप क्या करिए, आपको बनानी है एक नई रिपॉजिटरी। तो क्लिक करिए इस पर और बोलिए न्यू रिपॉजिटरी। अब इस न्यू रिपॉजिटरी का हम नाम लिखते हैं यहाँ पे जे एस डैश hindi और हम यूट्यूब पे हैं chai aur Code के अंदर, तो यूट्यूब ही इस रिपॉजिटरी का नाम लिख देते हैं। और इसका डिस्क्रिप्शन भी हम दे देते हैं simply code repo for JavaScript, oops, JavaScript series at chai aur Code channel और यूट्यूब चैनल। यहाँ पे आते हैं वापस से chai aur Code यूट्यूब चैनल। ठीक है, हम इस रिपॉजिटरी को पब्लिक ही रखेंगे और हम इसके अंदर एक रीडमी फाइल भी ऐड कर देते हैं और सिंपली करते हैं क्रिएट रिपॉजिटरी। और यहाँ पे जो एनवायरनमेंट सेटअप करने वाला काम है बहुत ईजी है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, जस्ट चार पांच स्टेप है जो आपको हमेशा याद रखने हैं, कुछ स्टेप तो आपको रिपीट भी नहीं करना है। तो ये हमारे पास आ गई है हमारी रिपॉजिटरी। अब किस तरह से गिट काम करता है, Git commands, Git init, push, वो सब कुछ नहीं करना है। ये सिर्फ ऑनलाइन एनवायरनमेंट है जिसको हम इस तरह से यूज़ करेंगे। गिट को यूज़ करने के बहुत सारे तरीके हैं, ये उसमें से एक उसका यूटिलिटी है। अब सिंपली मैं यहाँ पे जाऊंगा, कोड पे क्लिक करूंगा और बोलूंगा मुझे दीजिए कोड स्पेस। यहाँ पे लोकल भी है, अगर आप सारी फाइल्स डाउनलोड करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। और हम यहाँ पे क्लिक करेंगे कोड स्पेस और क्लिक करेंगे क्रिएट कोड स्पेस और मेन।
अगर फ्यूचर में, वैसे तो अभी मुझे कंफर्म है, पूरा श्योर है कि ये कोड स्पेसेस टोटली फ्री ही रहने वाले हैं, पर अगर किसी कारण से ये लोग पेड कर देते हैं या आपके अफोर्डेबल नहीं है तो सिंपली आप जाके ये सब जिप डाउनलोड करके और फिर से आप अपने वी एस कोड में जाके और ये सारा कोड लिख सकते हैं। सब कुछ सेम है। यहाँ तक कि GitHub भी माइक्रोसॉफ्ट का है, वी एस कोड भी माइक्रोसॉफ्ट का है, तो इसीलिए हमें यहाँ पे भी सिंपली वी एस कोड ही मिलता है। तो एनवायरनमेंट सेम रहेगा, जस्ट छोटे से कुछ चेंजेस हमें करने हैं यहाँ पे। अभी हो क्या रहा है बिहाइंड द सीन, आपके लिए कंप्यूटर स्टार्ट किया जा रहा है, इंस्टेंस जिसको बोलते हैं। तो उस कंप्यूटर के अंदर अभी कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, बस आपको वी एस कोड इंस्टॉल करके दे दिया गया है कि ये रहा आपका कंप्यूटर, ये रहे। अब जैसे हमने हमारे लोकल सिस्टम के अंदर नोड जे एस इंस्टॉल करा था, फिर हमने कोड फाइल्स लिखी थी, हमें यहाँ पे भी वही करना है, नोड जे एस का एनवायरनमेंट बनाना है। बट एनवायरनमेंट बनाने का यहाँ पे जो सीन है वो थोड़ा सा चेंज, चेंज्ड है। यहाँ पे हमारे पास देख सकते हैं कोई डेस्कटॉप तो है नहीं, तो डाउनलोड कैसे किया जाए, बहुत ईजी है। आप सिंपली क्लिक करिए फाइल के अंदर और जाइए व्यू के अंदर और क्लिक करिए कमांड पैलेट पे। अगर आपको शॉर्टकट याद रहता है तो बहुत ही अच्छी बात है, पर अगर नहीं है, मुझे तो ज़्यादातर शॉर्टकट से ही काम करने की आदत है, तो आप भी नोट्स बनाइए अपने शॉर्टकट्स के और कमांड पैलेट पे क्लिक करिए और यहाँ पे लिखिए कंटेनर। जैसे आप कंटेनर लिखेंगे तो सबसे पहले जो ऑप्शन आता है add dev container config file. तो इसका मतलब ये है कि आपका जो ये कंप्यूटर इंस्टेंस है इसके अंदर मैं कुछ फाइल्स ऐड कर दूंगा कॉन्फ़िगरेशन की, जिससे आपको नोड जेएस चाहिए तो आपको बाय डिफॉल्ट नोड जेएस मिल जाएगा, आपको पाइथन चाहिए तो बाय डिफॉल्ट पाइथन मिल जाएगा। तो हमें यही तो काम करना है। क्लिक करते हैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल पे। अब ये बोलेगा कि आपको नोड जेएस चाहिए, तो आप जब सर्च करेंगे नोड जेएस तो आप देखेंगे नोड जेएस अवेलेबल नहीं है, तो आपको क्लिक करना पड़ेगा शो ऑल डेफिनेशन पे। अब दोबारा से लिखिए यहाँ पे नोड। अब बहुत सारे नोड एनवायरनमेंट है, मुझे कौन सा वाला चाहिए, तो इसमें से सर्च करिए जो एनवायरनमेंट है जो कि कह रहा है नोड जेएस एंड javascript. और भी हैं जैसे मोंगो डीबी और ये सब, मुझे वो सब अभी नहीं चाहिए, अभी सिंपली चाहिए नोड जेएस और javascript का एनवायरनमेंट। तो जिस भी नंबर पे आपके पास आ रहा है उसको क्लिक कर दीजिए। अब बात तो यह है कि लास्ट वीडियो में तो हमने वर्जन 19 इंस्टॉल कर लिया था, यहाँ पे तो 18 ही है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपका वर्जन 17 है, 16 है, 18 है, बेसिक्स सेम है। तो बिना झिझके जो भी डिफॉल्ट नंबर आ रहा है उस पर क्लिक करिए। उसके बाद ये बोलता है कुछ एडिशनल टूल भी चाहिए, ए डब्ल्यू एस यूज़ करना चाहोगे इसी के साथ में कमांड लाइन के थ्रू? हमने कहा नहीं अभी नहीं, बाद में करेंगे। तो क्लिक कर दीजिए ओके। और जैसे ही आप ओके करेंगे ये क्या करेगा, आपके आपके जो एनवायरनमेंट है इसके अंदर एक कोड एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट फाइल यहाँ पे ऐड कर देगा और ये बोलेगा कि कुछ चेंजेस हुए हैं, इसको रीबिल्ड कर दूं क्या, आपकी जो मशीन है। आप बोल दीजिए हाँ रीबिल्ड कर दीजिए। अब क्या होगा, आपका जो मशीन है वो दोबारा से रीस्टार्ट की जाएगी। इस बार जो आपने कॉन्फ़िगरेशन फाइल दी है, बोला कि हे मुझे तो Node J S by default install चाहिए सिस्टम के अंदर, तो वो आपको यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल मिलेगा। बट अभी हमें कुछ और चीज़ें भी यहाँ पे सीखनी है, फटाफट हम देखते हैं। ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है वापस से रीबिल्ड के लिए, मैं दो मिनट के लिए वीडियो पॉज करके वापस से आता हूँ आपके पास।
हाँ जी, आ गए वापस हम। तो ये हमारा सारा एनवायरनमेंट अब की बार वापस से रीलोड हो गया है। अब क्या देखना है हमें कि हम इसके अंदर भी कैसे हम टेस्ट फाइल क्रिएट करके और उसको एग्जीक्यूट करवा पाएँ नोड जेएस से, तो हमारा काम हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे डेव फाइल, यहाँ पे कंटेनर फाइल्स कुछ ऐड हो गई है। हम सिंपली यहाँ पे जाते हैं और क्लिक करते हैं एक न्यू फोल्डर पे और इसका नाम रखते हैं zero one underscore basics, because पहले बेसिक्स ही तो पढ़ने हैं। बेसिक्स आ गया। अब उसके बाद राइट क्लिक न्यू फाइल, पहली फाइल है हमारी टेस्ट डॉट जे एस और इसको हम ओपन कर लेते हैं। अब जो कि हमने पहले लिखा था कॉन्सोल डॉट लॉग, और यहाँ पे भी हम कॉन्सोल डॉट लॉग ही लिख देते हैं और इसका नाम दे देते हैं हितेश। जैसे हम इसको Save करते हैं, अब इस फाइल को एग्जीक्यूट करने के लिए आपका टर्मिनल अगर ओपन है तो ठीक है, नहीं है तो वापस से हम वही कर सकते हैं, क्लिक व्यू के अंदर जाके हम टर्मिनल ओपन कर सकते हैं। अगर अब तक आपको शॉर्टकट याद हो गया है तो बेस्ट है। सिंपली नोड, लेकिन इस बार जो मेरी फाइल है डायरेक्टली मेरे पास टेस्ट डॉट जे एस अवेलेबल नहीं है, ये एक फोल्डर के अंदर अवेलेबल है। तो जीरो वन बेसिक्स और उसके बाद टेस्ट डॉट जे एस फाइल यहाँ पे आ गई है। एंटर करा, हितेश मिल गया। लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या है कि आपने तो ये सब ऐड कर दिया है, लेकिन जब आप इस रिपॉजिटरी पे जाएंगे तो यहाँ पे रीलोड करके देखेंगे कोई भी फाइल आपके पास अभी अवेलेबल नहीं है। तो हमारा तो सारा जितना किया हुआ प्रोग्रेस है वो सब बेकार चला जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कैसे आप Save कर सकते हैं। Save करने के तरीके कमांड लाइन से अलग है, यहाँ से अलग है। अभी हम यहीं सारा काम करेंगे तो यहीं पे सीख लेते हैं। तो आप जाइए अपने इस फोर्थ आइकन पे, one two three fourth, source control. अभी जितनी ये फाइल्स हैं उनको ट्रैक करता है कि किस किस फाइल में आपने चेंजेस किए हैं। तो simply plus plus icon add कर दीजिए जिन जिन फाइल्स में भी आपके चेंजेस हुए हैं और जो जो आपको Save करनी है। अब हमारे पास दोनों फाइल Save होने के लिए रेडी है। एक मैसेज लिखते हैं हम यहाँ पे, जैसे कंटेनर कॉन्फ़िग डन, क्योंकि कंटेनर ही हमने कॉन्फ़िगर किया है। लिख दीजिए सीधा कमिट। अभी ये स्टेप वन है चेंज करने का। दो स्टेप्स हैं फाइल Save करने के लिए, ये है स्टेप वन। सेकंड स्टेप है आप इन ट्रिपल डॉट्स पे क्लिक करिए और कर दीजिए पुश। जैसे ही आप पुश करते हैं तभी आपकी फाइल Save होती है, लेकिन कौन-कौन सी फाइल पुश करनी है वो आप इस फर्स्ट स्टेप में बताते हैं। जैसे ही आपने एक बार कर दिया है, अब यहाँ पे जाएंगे, रीलोड करेंगे तो आपको दिखेगा ये सारी फाइल्स अवेलेबल है। अब आपको जब भी ये सारी फाइल चाहिए, Code पे क्लिक करिए, लोकल पे क्लिक करिए और डाउनलोड कर लीजिए जिप, तो आपको सारा source Code मिल जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, बिहाइंड द सीन जब मैं आप ये वीडियोस नहीं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो यहाँ पे जाऊंगा और कुछ डेव कंटेनर के अंदर इस फाइल के अंदर कुछ चेंजेस करूंगा। घबराइए मत, ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, बेसिक यही रहेगा, लेकिन मुझे ये फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा चाहिए, कुछ एक्सटेंशन भी यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल चाहिए, तो उसके लिए मैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल यहाँ पे ऐड करूंगा। आपको भी अगर सेम फाइल चाहिए तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आइए मेरी रिपोजिटरी के अंदर, ओपन करिए, यहाँ से इस फाइल के अंदर जो भी है कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, उसके बाद तो आपको पता ही है कमिट और उसके बाद पुश। तो आप भी इसी तरह से Save कर सकते हैं। अब एक और चीज़ है, आप क्या करेंगे कि आपका तो सारा काम हो गया है, तो आप क्या करेंगे यहाँ से सिंपली इस टैब को क्लोज करके और चले जाएंगे। लेकिन आपने जो मशीन स्टार्ट करी है वो मशीन अभी तक ऑफ नहीं हुई है। बाय डिफ़ॉल्ट GitHub काफ़ी मशीन जो एक्टिव नहीं है उनको ऑफ कर देता है, बट अगर आपको अपने आवर्स बचाने, क्योंकि पर मंथ आपको एक लिमिटेड आवर्स ही फ्री मिले हैं, अब घबराइए मत, आपको कोई चार्ज नहीं होगा बाय डिफ़ॉल्ट। तो आप क्या करिए, सिंपली उसको Save करने के लिए Code स्पेसेस में यहाँ क्लिक करिए, जो भी आपको यहाँ पे चलती हुई मशीन दिख रही है उसको सिंपली डिलीट कर दीजिए। अब घबराइए मत, आपके Code फाइल्स कहीं भी नहीं गए हैं, वो कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है। आप वापस से उस रिपॉजिटरी के लिंक पे जाके और वापस से एक और नई स्पिन कर सकते हैं मशीन जब भी आपको कुछ काम करना हो। तो ये तो रहा हमारा एनवायरनमेंट कि हम ऑनलाइन कैसे काम करेंगे। अगर आपको ये नहीं जमता है तो आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं। मुझे ऑनलाइन करने में ज़्यादा सहूलियत इसलिए क्योंकि जितनी भी Code फाइल्स हैं, जो भी कुछ एसेट रिसोर्सेज हैं, मैं आपको डायरेक्टली दे पाऊँगा। तो इस तरह से हमारे सबके काम थोड़े से आसान होंगे। तो इसी तरह से मैं यूज़ करूँगा ऑनलाइन एनवायरनमेंट, बट ये बिल्कुल सेम है ऑफलाइन एनवायरनमेंट से, तो घबराने की बात नहीं है। वो दिन अब जा चुके हैं कि आप कहें कि आप तो मैक पे काम कर रहे हैं, मैं विंडोज़ पे काम कर रहा हूँ या मैं लिनक्स पे कर रहा हूँ। सब कुछ ऑनलाइन ईजिली, सब कुछ सिमेट्रिकल है। डेवलपर फ्रेंडली, डेवलपर एक्सपीरियंस पे भी आजकल बहुत काम किया जा रहा है। तो इतना ही है इस वीडियो के अंदर, मिलते हैं अगले एक वीडियो में। और हाँ, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इन सारी सीरीज़ को फटाफट अपने व्हाट्सएप ग्रुप में सारे दोस्तों को भेज दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।